mohammed shami को हिंदुस्तान के लिए कोई मुकाबला खेले अब एक साल से ज्यादा का वक्त हो चुका है। 2023 वर्ल्ड कप में वो आखिरी बार team India की जर्सी में नजर आए थे, जिसके बाद उनको इंजरी हो गई, उनकी सर्जरी हुई और रिहैब करने के बाद mohammed shami हमें डोमेस्टिक क्रिकेट में दम दिखाते हुए नजर आए। शुरुआत रणजी से हुई, जिसके बाद उनने सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी का रुख किया और अब उनके Australia जाने पर एक बहुत बड़ी खबर आई है। पिछले कुछ दिनों से चर्चाओं का बाजार गर्म है कि mohammed shami Australia जाएंगे या नहीं जाएंगे, mohammed shami इंडियन टीम का हिस्सा ऑस्ट्रेलिया में बनेंगे या नहीं बनेंगे। देखिए, तीसरा टेस्ट मैच तो शुरू होने वाला है और तीसरा टेस्ट मैच में mohammed shami इंडियन टीम का हिस्सा नहीं होंगे, लेकिन जो आखिरी के दो टेस्ट मैच खेले जाने हैं, क्या mohammed shami हमें उसमें दम दिखाते हुए नजर आएंगे? क्या mohammed shami इंडियन टीम का हिस्सा होंगे? तो मैं आपको mohammed shami से जुड़ी हुई बड़ी खबर बता दूं और बड़ी खबर यह है कि mohammed shami आपको ऑस्ट्रेलिया में इस बार दम दिखाते हुए नजर नहीं आएंगे। जी हां, जो खबर हमें हमारे तक पहुंची है, खबर यही है कि mohammed shami फिलहाल ऑस्ट्रेलिया नहीं जा रहे हैं। बीसीसीआई की तरफ से कोई बुलावा नहीं आया है, एनसीए की तरफ से भी मामले को आगे नहीं बढ़ाया गया है और अभी फिलहाल mohammed shami आपको हिंदुस्तान में ही नजर आएंगे। जहां तक खबर है, उनकी जो टीम है वो सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी से बाहर हो गई है और अब शमी आपको एनसीए में अपनी फिटनेस पर काम करते हुए नजर आ सकते हैं या कुछ ही दिनों में शमी आपको अपने जो घर के खेत हैं उसमें भी गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं। शमी फिट हो चुके हैं, पूरी तरह से तंदुरुस्त हो चुके हैं, हिट हो चुके हैं, लेकिन अभी ऑस्ट्रेलिया से उनका बुलावा नहीं आया है और ना आने की वजह क्या है ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाई। लेकिन हाँ, ये जरूर है, हर कोई चाहता था कि mohammed shami Australia जाएं, इंडियन टीम को वहां जीत दिलाएं, क्योंकि शमी और बुमराह, मैं इन दोनों को हमेशा एक पैमाने पर तोलता हूं। अगर कोई कहे बुमराह ऊपर हैं शमी नीचे हैं, नहीं मानूंगा। जहां बुमराह है वहां शमी है। बुमराह का माहौल बहुत ज्यादा बना हुआ है और कई बार हम mohammed shami को ना उस तरह का सम्मान देते नहीं। 2023 वर्ल्ड कप में भी हमने उन्हें कहां सम्मान दिया था ना, वो तो अगर आपके हार्दिक पांड्या इंजर्ड नहीं होते, वो बाहर नहीं जाते तो शमी इंडियन टीम में नहीं आते। आप सिराज को खिलाते रहते, खिलाते रहते, खिलाते रहते और शमी को बाहर बिठाते रहते। ऐसे ही होता है हमेशा शमी के साथ कि जो सम्मान वो डिजर्व करते हैं, जो आदर रिस्पेक्ट वो डिजर्व करते हैं, बुमराह को मिल जाती है। अब आजकल सिराज को भी मिलने लगे, लेकिन mohammed shami को नहीं मिलती। उनको तो यूज किया जाता है कि भाई जब जरूरत हो तो आ जाओ, जब जरूरत नहीं तो बाहर बैठ जाओ, लेकिन ये गलत है। mohammed shami पिछले एक दशक के एक ऐसे गेंदबाज रहे हैं जिसने आपके लिए पूरी जी जान लगा दिया। उनके लाइफ में बहुत उतार चढ़ाव रहे, फैमिली इश्यूज भी रहे, लेकिन उन सबको उन्होंने ओवरकम किया, मैदान पर हमेशा वापस आए और India के लिए जब चाहा बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिया। लेकिन अभी फिलहाल वो हमें ऑस्ट्रेलिया जाते हुए नजर नहीं आएंगे। चौथे और पांचवें टेस्ट का भी mohammed shami हिस्सा नहीं होंगे। ये एक ऐसी खबर है जिससे करोड़ों भारतीयों का दिल जरूर टूटता है, क्योंकि शमी अगर ऑस्ट्रेलिया चले जाते तो ये कंफर्म होता कि बुमराह और Shami they hunt in pairs, एक साथ दम दिखाते।
लेकिन फिलहाल ऐसा हो नहीं पाएगा, mohammed shami australia जा नहीं पाएंगे, फिर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कहीं ना कहीं फंस गई है। और हालांकि शमी तो हमें फिट नजर आए हैं, सईद मुश्ताक ट्रॉफी की बात करूं, रणजी की बात करूं, शमी हिट नजर आए हैं, लेकिन अभी शायद उनका बुलावा नहीं आया। और शमी आपको शायद इंग्लैंड के खिलाफ जो ओडीआई सीरीज होनी है उसमें नजर आ सकते हैं, क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में आपको हर हाल में mohammed shami की जरूरत होगी। तो शमी इंडियन टीम की जर्सी में हमें इंग्लैंड के खिलाफ ओडीआई सीरीज खेलते हुए नजर आ सकते हैं। फिलहाल mohammed shami australia नहीं जाएंगे।